Hello guys, welcome to the twinklingdentistry. So आज हम बात करेंगे बच्चों के दांतों के लिए कौन सा फिलिंग मटेरियल बेस्ट होता है और हम कौन सा फिलिंग मटेरियल बच्चों के दांतों के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो जनरली जो बच्चों के दांतों के फिलिंग मटेरियल होते हैं वो दो टाइप के होते हैं जो हम यूज़ करते हैं, एक जीआईसी एंड दूसरा होता है कंपोजिट। जीआईसी की प्रॉपर्टीज़ जो होती हैं तो ये होता है जो ये टूथ कलर रेस्टोरेटिव मटेरियल होता है, ये दिखने में बिल्कुल दांतों के कलर का होता है। जीआईसी एक easy and most preferable method है। जनरली जो डेंटिस्ट रिकमेंड करते हैं वो होता है जीआईसी। तो जीआईसी में लिक्विड एंड पाउडर की मिक्सिंग की जाती है। जीआईसी दिखने में बिल्कुल दांतों की तरह होता है। ये एक टूथ कलर रेस्टोरेटिव मटेरियल होता है जिसकी प्रॉपर्टीज़ भी बिल्कुल दांतों की तरह होती है। ये ईजिली सेट भी होता है बच्चों में। इसे हम किसी भी बच्चे में भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि अगर कोई बच्चा अनकोऑपरेटिव है, वो बार बार डेंटल ट्रीटमेंट के लिए नहीं आना चाहता है, डेंटिस्ट के पास विजिट नहीं करना चाहता है, तो जीआईसी एक ईजी एंड प्रेफरेबल मेथड होता है। ये लेस टाइम टेकिंग होता है, इसमें टाइम भी कम लगता है और ये जल्दी हो जाता है, इसे जल्दी फील किया जा सकता है। तो जीआईसी जो होता है वो सिंगल सिटिंग होता है। एक सिटिंग में जीआईसी फील करके हम उसे फ्री कर सकते हैं बच्चों को। जीआईसी में फ्लोराइड रिलीजिंग प्रॉपर्टीज़ होती है। ये जो फ्लोराइड रिलीजिंग प्रॉपर्टीज़ होती है, इनका काम होता है हमारे दांतों में जो cavity होती है उन्हें आगे ना होने देने से रोकना। फ्लोराइड का काम होता है cavity को ना होने देने में मदद करना। अब हम बात करते हैं कंपोजिट की। जो second preferable most common method होता है वो होता है कंपोजिट। कंपोजिट भी एक, तो कंपोजिट की बात करें तो कंपोजिट भी एक अच्छा मटेरियल होता है, लेकिन इसमें दो से तीन स्टेप्स होती हैं। पहले तो ड्राई किया जाता है, एचेंट लगाया जाता है, देन बॉन्डिंग एजेंट का यूज़ किया जाता है, फिर एक पर्टिकुलर वेवलेंथ से लाइट क्योरिंग की जाती है और ये फटाफट वहाँ पर सेट हो जाता है। ये जीआईसी के कंपेयर में अगर जो देखा जाए तो जो कंपोजिट होता है वो जल, जल्दी सेट होता है और लेस टाइम टेकिंग होता है। लेकिन कंपोजिट में दो तीन स्टेप होती है, तो मोस्टली ये जो कोऑपरेटिव पेशेंट्स होते हैं और जो पेशेंट्स अनकोऑपरेटिव नहीं होते हैं उन्हीं में ये मोस्टली प्रेफर किया जाता है। लेकिन अगर जो सेटिंग की बात करें तो ये जीआईसी से ज़्यादा पहले और रैपिडली सेट करता है, क्योंकि ये इसमें लाइट क्योर करने की वजह से जो हम जीआईसी के लिए सेट होने में दो से तीन मिनट छोड़ते हैं, लेकिन वहीं कंपोजिट करने में दो से तीन मिनट के लिए हमें उसे सेट करने के लिए नहीं छोड़ना होता। इसलिए लाइट क्योरिंग की वजह से कंपोजिट जल्दी सेट हो जाता है और जीआईसी सेट होने में टाइम लगाता है। अब हम बात करते हैं इन दोनों का कंपोजिशन मिला के, यानी जीआईसी एंड कंपोजिट का कंपोजिशन मिला के एक मटेरियल आता है जिसे हम रिजाइन जीआईसी बोलते हैं। इसे भी हम यूज़ कर सकते हैं। ये भी रैपिडली सेट हो जाता है और ईजिली सेट हो जाता है। जीआईसी की फिलिंग करते टाइम एक मेडिसिन भी डालते हैं जिसे हम एसडीएफ बोलते हैं, यानी सोडियम डायमाइन फ्लोराइड। ये अगर किसी बच्चे के दांत में cavity बहुत नीचे तक जा चुकी है, यानी कि नसों तक पहुंच चुकी है और डीप cavity हो और cavity हो रही हो, उन केसेस में जीआईसी फिलिंग करने से पहले ये मेडिसिन वहाँ पर डाल दी जाती है, जिससे अब एसडीएफ डालने की वजह से वहाँ पर cavity जो होती है वो वहाँ पर रुकने में मदद होती है, cavity और आगे नहीं बढ़ पाती है और फिर वहाँ पर जीआईसी की filling कर दी जाती है। लेकिन एसडीएफ यानी कि सोडियम डायमाइन फ्लोराइड डालने की वजह से वहाँ पर जो ये filling होती है, यानी कि जो जीआईसी की filling होती है, वो एकदम से टूथ कलर की मैचिंग की नहीं होती, यानी कि ये टूथ कलर रेस्टोरेटिव मटेरियल की तरह नहीं दिखता है। इसमें सोडियम डायमाइन फ्लोराइड होता है जो कि फ्लोराइड रिलीजिंग प्रॉपर्टीज़ होती हैं इसमें, जिसकी वजह से इसका अपीयरेंस थोड़ा ग्रेइश और ब्लैकिश भी दिखने लगता है। तो ये बिल्कुल से जो टूथ कलर का जैसे कि जैसी होता है वैसे बिल्कुल नहीं दिखता है, ये थोड़ा सा कलर चेंज इसमें आ जाता है, या तो ग्रेइश या तो हल्का ब्लैकिश टाइप में ये नज़र आने लगता है। सो, अगर जो हम composite और जीआईसी में ये देखें कि सबसे बेहतर मटेरियल कौन सा होता है जो बच्चों की filling के लिए अच्छा होता है, तो वो होता है जो हम मोस्टली प्रेफर करते हैं वो होता है जीआईसी, क्योंकि जीआईसी एक इजी मेथड होता है filling करने के लिए, टाइम टेकिंग भी इसमें कम होता है। बच्चे अगर जो अनकोऑपरेटिव हैं, बार बार डेंटिस्ट के पास नहीं आना चाहते, तो ये जीआईसी एक अच्छा मेथड होता है filling करने के लिए। जीआईसी की प्रॉपर्टीज़ भी बहुत अच्छी होती हैं जो कि सिमिलर होती हैं दांतों की प्रॉपर्टीज़ की तरह, और ये एक टूथ कलर रेस्टोरेटिव मटेरियल होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है जो कि ये टूथ की तरह ही बिल्कुल दिखता है और ये ईजिली फील किया जा सकता है। फिर आते हैं compomers। अब ये जो compomers होते हैं ये भी हम filling के लिए यूज़ कर सकते हैं, बट इनका मेन डिसएडवांटेज ये होता है कि ये दिखने में दांतों के कलर के नहीं होते हैं, इनका जो कलर होता है वो अलग टाइप का होता है, ये डिफरेंट कलर रेस्टोरेटिव मटेरियल होते हैं। तो ये तो बातें थी कि हम बच्चों में कौन सा filling मटेरियल यूज़ कर सकते हैं और कौन सा filling मटेरियल ज़्यादा बेहतर होता है उन्हें उनके दांतों में भरने के लिए। अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी कन्फ्यूज़न या क्यूरीज हो so please inbox me. Thanking you and please do like and share to subscribe my YouTube channel which is twinklingdentistry.